आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शिबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबर। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। भाजपा ने आखिर सीएम नीतीश कुमार से गृह विभाग ले लिया। जातीय गणना पर झूठ क्रेडिट ले रहे राहुल गांधी, मैंने इसे करवाया। चुनाव के पहले सीसीए लागू करने का ऐलान, एजेंडा शीघ्र लागू करने पर आमादा बीजेपी। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। भाजपा ने आखिर सीएम नीतीश कुमार से ले लिया गृह विभाग। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के परिणाम के साथ भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं बल्कि गृह विभाग पर अपनी दावेदारी कोठी थी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बन गए, तभी भी उस समय से गतिरोध शुरू हुआ था, क्योंकि साथ में उप मुख्यमंत्री नहीं बने थे सुनील कुमार मोदी। नतीजा ये रहा कि सरकार आधे रास्ते से लुढ़क गई और नीतीश कुमार महागठबंधन के प्रमुख मुख्यमंत्री बन गए। अब एक बार फिर उसी जनादेश पर वापसी करते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसे भूल सुधार राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के मुखिया बने हैं। रविवार को मुख्यमंत्री के सात आठ मंत्रियों ने शपथ ली। इसमें दो सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा को तत्काल उप मुख्यमंत्री की पहचान दे दी गई, लेकिन बुधवार सुबह तक मंत्रियों के विभाग का आवंटन नहीं हो पाया। वजह गृह विभाग पर हक। अब तक सीएम नीतीश कुमार ये विभाग अपने पास रखे रहे हैं, इस बार भी यही चाह रहे हैं, जबकि भाजपा की भी यही चाहत है। सबसे प्रमुख विभाग के चक्कर में बाकी विभागों का आवंटन अटका था। आज विभागीय आवंटन की बात आगे बढ़ती दिख रही है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। जातीय गणना पर झूठा क्रेडिट ले रहे राहुल गांधी, मैंने इसे करवाया। एनडीए के साथ मिलकर सरकार बनाने के बाद पहली बार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कांग्रेस के वरीय नेता राहुल गांधी पर पलटवार किया। पटना में मीडिया ने उसे पूछा कि बिहार में जाति जनगणना का श्रेय राहुल गांधी ले रहे हैं। इस सवाल पर सीएम नीतीश कुमार ने तीखी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने इसे बढ़कर कोई फालतू बात नहीं है। जातीय अधिकारी गणना कब हुआ, आप भूल गए। मैंने नौ पार्टियों की मौजूदगी में जाति गणना करवाया। 2019 और 2020 में विधानसभा से लेकर सार्वजनिक बैठकों तक हर जगह जाति गणना करवाने की बात कहता रहा था। इसके बाद 2021 में मैंने प्रधानमंत्री से भी मिलने गया था और उनको भी यही कहा कि उन लोगों ने कहा अभी नहीं करेंगे।
बाद में सबकी सहमति से मैंने जाति गणना करवाया। उस समय विपक्ष दूसरी तरफ थे, उन लोगों को भी यही मैंने कहा। मैंने तो उन्हें ये भी कहा था कि क्या होना चाहिए, ये आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। कितने लोग कितने काम कैसे करेंगे ये तो मैंने करवाया, कितना काम किया है मैंने ये तो सब लोग जानते हैं। हर कोई अपना क्रेडिट ले रहा है, इसे छोड़िए ना। अब इन सब बातों को कोई मतलब नहीं है। जिनकी भलाई हुई ये सब सात निश्चय के तरह नहीं हुआ है। इस पर भी कोई अपना दावा कर रहा है तो कोई इसका कोई मतलब नहीं बता रहा है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। चुनाव के पहले सीसीए लागू करने का ऐलान, एजेंडा शीघ्र लागू करने पर आमादा बीजेपी। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी ने एक बार फिर सीसीए का दावा चला दिया है, जो इस पार्टी के लिए संजीवनी साबित हो सकता है। लोकसभा सीटों के लिहाज में यूपी, महाराष्ट्र के बाद बंगाल तीसरा सबसे बड़ा राज्य है। पिछले लोकसभा चुनाव में सीसीए लागू करने का वादा बीजेपी ने लिया, बड़ा चुनावी मुद्दा था। पार्टी मानती है कि सीसीए हिंदू राष्ट्रवाद उनके एजेंडे को आगे बढ़ा सकता है और हिंदू मतदाताओं को उसकी ओर आकर्षित कर सकता है। बीजेपी सीसीए को देश के सुरक्षा और राष्ट्रीय हितों की रक्षा के लिए कदम के रूप पे पेश कर रही है। विपक्ष को आरोप है कि सीसीए मुस्लिम विरोध है। सीसीए लागू होने से इसका प्रभाव बांग्ला सहित पूर्व उत्तर राज्य में होगा, जहां बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में अत्याचारों में पेश होकर हिंदू बड़ी संख्या में भाग कर आए। असम में ही 20 लाख से ज्यादा हिंदू बांग्लादेशी रहे। नागरिकता मिलने पर उन्हें भारतीय नागरिकों को समान लाभ मिलेगा। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे Insta, Hikvik, Twitter, Facebook और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।